स्कूल का साल अभी शुरू हुआ है पर आपके ठीचे पहले ही वाइल्ड हो रहे हैं और स्टूटेंट का सबसे बड़ा सपना अपने ठीचे को खराब ग्रीट्स का एक बंच दीना ग्र्ल्स क्लास की तैयारी कर रही है अरे नहीं मेरा स्कूल बाग कितना मैसी है मेरे पेपर क्लिप्स मेरे स्टिकी नोट्स मेरी स्कूल चेपलाइस रेबेल कर रही है जट तमत करो दर चेस पॉकेट के साथ एक नोट पैड को ट्राइ करो एक नोट पैड और स्टिकी रंगी नोट्स ले, स्टिकर्स से अन्वेलप्स बनाए, सजावटी स्कॉच टेप से उन्हें चिपकाए, मिनी अन्वेलप्स दयार है, उन्हें नोट पैट के कवर पर लगाए, सुन्दर छोटी चीजें पॉकिट में रखे, पेपर क्लिप्स, स्टिक की नोट्स और कुछ भी जुआप चाते हैं, सच में, यह बहुत काम का है, है ना, अब आपको जो भी चाहिए, वो सब हाथ में होगा, पॉकिट के साथ ब्राइट नोट पैड, पहली लाइन से प्यार, नोट्स लेना एक प्रे की काम है, मैं जुरुरी चीजों को कैसे हाइलाइट करूँ, बेशक एक ब्राइट मार्कर का इस्तिमाल करके, ओफ, टेक्स्ट के पर स्क्वेर इंच में बहुत जादा कलर है, चलो इस हालत को ठीक करने के कोशिश करते हैं, एक मोटा मार्कर और एक बॉक्स कटर ले, एक ट्राइंगल रॉड में से काटी, एक टिप को दूसरे रंग के मार्कर से सोप करें, अब ग्रेड मार्कर से टेक्स्ट को हाइलाइट करें, एक बारी में दो रंगों को पाएं, अब आप देख सकते हैं कि किस पर ध्यान देना है और टेक्स्ट अभी पढ़ा जा सकता है, इन ब्राइट लाइन्स को देखना अपने बॉरिंग नोट्स को पढ़ने से जादा मजीदार है, लटकिया कितनी डिस्ट्राइप्टिट है, क्लास में चुप रहो, मगर लटकियोंने एक दूसरे को पूरा वी गिंड देखा नहीं, उनके पास बहस कर क्लास में हो, हमें क्या करना चाहिए, कैंडी का एक बॉक्स, पक्का एक उदा स्कूल के दिन को रोशन करेगा, कैंडी बाहर डाले, आपने फॉरन खा सकती है, बैगनेटिक पेपर के टुकडे ले, अपने दोस्ते बात करते समय, जिनको आप इस्तिमाल करती है, उन कर बॉक्स में डाले, हमने क्या बनाया, क्लास में शांद बातचीत के लिए, एक सूपर मॉर्डन मेसेंजर, बॉक्स के लिट पर वाक्यों को बनाए, श्ष, एक मैजिक बॉक्स की गीमत, एक हजार वर्ट्स है, टीचर है, जबसे उसने अपना कर्ये शुरू किया है, उसे याद नहीं, ये सिशायद क्लास उसने कभी नहीं देखी, एक आम नोट्बुक को इस्तिमाल क्यों करें, अगर आप इसे थोड़ा अपग्रेट कर सकते हैं, आपको स्क्राप बुकिंग पेपर जाए, शीट्स को नोट्बुक के साइस का काटे, अलग-अलग प्रेंट्स की पांच शीट्स काटे, आपको पेपर क्लिप्स बिचाए, क्लिप को स्पाइरल पर लगाए, स्क्राप पेपर के टुपडों को लगाए, नोट्बुक को पांच पार्ट्स में काटे और ब्राइट सेपरेटर्स लगाए, अपनी क्लासिस के नाम लिखें, एलजेब्रा, इं बंद करें उन सब एके लिए एक नोट बुक का इस्तिमाल करें कभी कभी आप यूँ है स्कूल नहीं जाना चाहतें नहीं मुझे पक्का एक दिन की चुटी जाए आप क्लासेस केस स्किप करेंगी और बजी रहेंगी इसके लिए एक लाइफ है आपको लिपस्टिक और को आकसेंट करें अपनी स्केन इरिटेटेड बनाने के लिए ब्लेंड करें क्यारेक्टर में आना और बहुत चीक ना ना भूलें वाँ आप तो प्रिदाईश ये एक्ट्रिस है अब इसे अपनी टीचर के सामने रिपीट करो अच्छू इसने काम किया बाई सबको मैं घर जा रही हूँ रुको क्या मुझे अपको धी पढ़ना पड़ेगा ओ इसके बारे में सोचते हैं मैं बिमार फिल कर रही हूँ शायद मुझे फीवर है और यह आइडिया फ्लप चार्ट मारकस को डेडिकेट करता है पहले आपको डबल साइडे टेप चाहिए एक मारकर को टेप से गवर करें प्रोटेक्टिव लेयर हटा दें आगे वेलक्रो का एक टुक रालें वेलक्रो के एक पार्ट को मारकस पर लगाए और अब मारकस को वेलक्रो के दूसरी पार्ट से लगाए अब आप उन्हें और हो नहीं सकते वेलक्रो को बोट पर लगाए और एक असान डूल याद रखें एक बार जब आप कुछ हाइलाइट करते हैं तो मारकर को वाप इस रख दें यह अलिमेंटरी है प्स्त यह बोर इंगलेसन में रे सकाफ में सकेटल सका एक पैक चपाए और कोई कुछ भी नोटिस नहीं करेगा और अपने फ्रेंड को ट्रीट देना ना भूले अरे नहीं मुझे लगता है हमारे फेसेस बहुत खुश लग रहे हैं टीजर ने पहचान लिया और एक बड़ जब उसने कैंडी का स्वाथ चखा तो उसने पूरा पैक लेने का फैसला किया तो क्या टीजर भी इंसान होते है शायद कैंडी उसमें विठास बर दे अगले आइडिया के लिए एक पैन ले रोट को बहार निकाले बोड़ के पाट को काट दे एक कंटेनर को काट कर बोड़ में वापस दाले प्लग को होट ग्लू करे एक औल के साथ एक छेट बनाए और मिटल रिंग लगाए अपनी कीज लगाए और कीजेन पर एक पैन तैयार है क्या लिखने के लिए कुछ नहीं है कुछ मिलता जलता नहीं कहीं भी कुछ भी लिखे और सबसे ज़्यादा सोने वाले स्टूटेंट का प्राइस मेरी पडोसी को जाता है हेई सोना बंद करो टी चरा रही है खत्रा टल गया आप अपने नरम मास्क को यूज़ कर सकती है थोड़ी कॉटन या सिंथेटिक स्टफिंग ले इसे एक जिप लॉक बैग में रखे इसे बंद करे बैग को अपने बैग पैक के एक पॉकेट में रखे और जब हर कोई बेपर की शीट निकाल रहा है तो आप अपना स्टॉफ्ट स्कोल पिलो निकालती है आप एलजेब्रा क्लास में इतनी अची तरह कैसे सोती है साइन, हो साइन, हाँ, बेशक मैं सुन रहे हूँ अगली आइडिया के लिए आपको एक प्लास्टिक पेंसिल केस और इस तरह की एक लेगो प्रिक चाहिए पेंसिल केस के लिट पर लेगो को चिपकाए अब थोड़ी पेपर क्लिप्स और लेगो जले और बनाना शुरू करें सुर्कल पर एक क्लिप भूग करें और सूपर ग्लू करें डिटेल्स को प्लेट पर लगाए और एक छोटा लेगो परसन न भूलें लेगो फैंस को इस प्यारी पेंसिल केस से प्यार हो जाएगा और पेपर क्लिप्स हमेशा वाहा होते हैं जहां आपको चाहिए जब आपको एक पेपर का एक टोपरा काटना हो पर आपके पास कैची ना हो तो क्या करना चाहिए हमारा लाइफ एक इस्तिमाल करें दो रूलर्स लें उन्हें एक एंगल पर रखें और काटना शुरू करें उन्हें अपने हाथ से पकड़कर किनारे सीधे और बहुत साफ निकलेंगे आपको कैची कि जरुरत कभी नहीं पड़ेगी कि आप ऐसे ट्राइ करेंगे एक टेस्ट फिर से हमारी सब टीचर के कंट्रोल में चीट करना बहुत मुश्किल है कोशिच भी मत करना आप गलत है आप ये भी नहीं जानतें कि चीट-शीट को अची तरह से कैसे चिपाया जाए स्लीफ स्पिशनी सदी की बाद है अपने शूज में शीट चिपाना कैसर है का शूज से हील्स को हटा दे और चीट-शीट को अंदर चिपा दे कौन जानता होगा कि एक शूज इतनी जादा जानकारी रख सकता है बस याद रखें चीट-शीट जितनी वो उतनी चोटी होनी चाहिए अगर कोई देख लेता है तो आप इसे हाथ में चिपा सकते हैं किसे कोई मिलने वाला है और किसे को कोई शेक नहीं होगा क्या आपको हमारी स्कूल लाइफ आक्स पसंद आए तो नीचे कॉमेंट्स में जानते हैं आपको सबसे ज्यादा कॉंसर्चा लगा और दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपनी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेर करें और बेल पर क्लि करना ना भुले